नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका फिल्म एजासुस में आखिर कौन है बॉल्यूड में सबसे ज्यादा किंग का खिताब जितने वाला एक्टर वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप बॉल्यूड फिल्मों के फैन है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और आपने अभी तक हमारी चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया तो तुरंती सबस्क्राइब कर लीजिए बॉल्यूड में हर साल कई सारी फिल्में रिलिज होती है और इन सब फिल्मों में से बहुती कम ऐसी फिल्में होती है जो सूपर हीट या फिर ब्लॉक बस्टर होती है तो हम आज इस नीज में जानने वाले हैं बॉलिवूड के उन एक्टर के बारे में जिन्होंने अपने करियर में सबसे ज्यादा बार कींग का खिताब जिता हो। हम इस निज में बात करने वाले हैं बॉलिवूड का कौन सा एक्टर कितनी बार दे चुका है पूरे साल की सबसे ज्यादा कमाय करने वाली फिल्म यानि क सनी देओल दो बार किंग का खिताब जीच चुके है छटे नंबर पर है रितिक रोशन रितिक रोशन ने अपना बॉल्यूड का करियर साल 2000 से शुरू किया था और उनकी पहली फिल्मा रिलीज हुई थी 2001 में और वो फिल्मा थी कहो ना प्यार है और बता दे कि ये फिल्मा उ और वर फिल्मा के जरिये पांच में नंबर पर है शारु क शारुक खान ने उनके करियर में पांच बार किंग का खिताब जीता है वह भी ओम शांति ओम वीरजा वी जारा देव तास और दिल वाले धुल्हनय जैसी फिल्मों रही थी और ऐसी फिल्में वो अपने करियर में साथ बार दे चुके हैं तीसरे नंबर पर है आमिर खान आमिर खान ने भी बॉलिवर में साथ बार कींग का खिताब जीता है वो भी 3D8P के डंगल जैसी फिल्मों के जरिये और दूसरे नंबर पर है बॉलिवर के मेगा स्टार दिलिव कुमार बतादे कि दिलिव कुमार ने उनके करियर में 9 बार कींग का खिताब जीत चुके है वो भी मूगले आज़म, गंगा, जमुना जैसी फिल्मों के जरिये और पहले नंबर पर है सल्मान खान सलमान खान बॉलिवूड के वो एक्टर है जिन्होंने दस बार किंग का खिताब जिता है जहां उनकी पहली फिल्म मैंने प्यार किया ही उस टाइम की सबसे बड़ी हीर फिल्म साबित हुई थी और 1989 में ही ये फिल्म ने एक अनुखा रिकॉर्ड बना दिया था और इसके बाद सलमान खान की साजन हम आपके है कौन हम साथ साथ है दबंग बोडी गार्ड एक था टाइगर जैसी कई सारी फिल्मे साल की सबसे ज्यादा कमाय करने वाले फिल्म मर रही थी और इसी के साथ ही सलमान खान ने दस बार किंग का खिताब जी चुके है तो यह थे बोली वूड के वो एक्टर जिन्होंने सबसे ज्यादा किंग का खिताब जीता है इन में से अपका फैवरेट एक्टर कौन सा है वह हमें कमेंड करे यह निज पसंद आई है तो उसे लाइक करे